अरबाज खान ने अपने आने वाली फिल्म 13 इंतजार पर बात करते हुए तलाक के बाद भी मलाईका अरोडा के लिए बहुत बड़ी बात कहा दी है अरबाज ने इंटर्व्यू के दोरान सल्मान खान की आने वाली फिल्म दबंग टीन के बारे में बता रहे थे तभी उन्होंने मलाईका को लेकर ये बात कह डाली बॉलेवुड की सबसे सक्फल्प वे चाईजी में से एक दबंग के प्रोडियूसर अरबाज खान ने जानकारी दी है कि दबंग टीन की शूटिंग अगले साल ही शुरू हो पाएगी क्योंकि सल्मान खान इन दिनों टाइगर जिन्दा है कि शूटिंग में व्यस्थ हैं लेकिन इस बी इंटर्व्यू में अरबाज खान ने मलाईका अरोडा के फिल्म में आइटम रोल को लेकर ये खुलासा किया अरबाज बातों बातों में ये कह गए कि मुन्नी बदनाम हुई आइटम सौन करने वाली मलाईका अरोडा को रिप्लेस को रिप्लेस नहीं किया जा सकता इस बात से साफ डाहिर की दबंग टीन में मलाईका का एक बार और आइटम नंबर देखने को मिलेगा इसके लिए मलाईका भी फिल्म में आइटम नंबर करने के लिए हामी भर चुकी है बतादे की कानूनी और पर अलग हुए अरबाज और मलाईका का तलाक हो चुका है लेकिन अभी भी एक दूजे के लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिव बोलते नजर आते हैं याद हो तो दोनों को एक साथ बीच पर छुटी मनाते हुए भी देखा गया था अरबाज खान की बत और एक्टर फिल्म 13 इंतजार आ रही है जिसमें लीड एक ट्रेस में उनके साथ सनी लियोनी होंगी फिल्म को राजीव वलिया ने डायरेक किया है और 24 नवंबर को सिनेमा घरों में लगेगी ये एक म्यूजिकल रोमांटिक फिल्म है